सत्रह जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को मुंबई में जन्मे Bobby देओल आज मौजूदा समय में किसी पहचान की मोहताज नहीं है। अपने पिता धर्मेंद्र और अपने बड़े भाई सनी देओल के नक्शे कदम पर चलते हुए उन्होंने हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री में अपना कदम रखा और अपने पिता की फ़िल्म धर्मवीर में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट पहली बार उन्होंने परफॉर्म किया। वैसे देखा जाए, अपने दो दशक से ज़्यादा लंबे फिल्मी सफ़र के दौरान Bobby देओल ने तरह तरह के किरदार निभाए हैं। ये बॉलीवुड के उन चुनिंदा कलाकारों में से एक है जो पॉजिटिव किरदारों से हटकर नेगेटिव किरदारों में भी खूब पसंद किए जा चुके हैं। बॉलीवुड जानकारों का मानना है कि संजय दत्त के बाद Bobby Deol Bollywood film industry में बतौर खलनायक काफ़ी पसंद किए जा चुके हैं। संजय दत्त अपने जमाने के बॉलीवुड के नामचीन कलाकारों में से एक माने गए, जिन्होंने ग्रे शेड वाले किरदार को बड़े पर्दे पर जिस हिसाब से निभाया है, उसकी आज की तारीफें होती हैं। और ऐसे ही कुछ Bobby देओल भी करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसका जीता जागता सबूत आप संदीप रेड्डी के निर्देशन में बनी फ़िल्म एनिमल से लगा सकते हैं। थ्राइस पॉइंट घंटे की फ़िल्म में बतौर विलेन बने Bobby देओल सिर्फ़ और सिर्फ़ 10 से 15 मिनट में ही पूरी फ़िल्म की लाइमलाइट अपने खाते में बटोर लेते हैं और इस फ़िल्म की सफलता के बाद आने वाले समय में वो तमाम बड़ी हुई फ़िल्मों का हिस्सा भी बनने वाले हैं। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं एनिमल से हटकर उन फ़िल्मों के बारे में, जिन फ़िल्मों में Bobby देओल ने बतौर खलनायक अपनी भूमिका निभाई और नेगेटिव किरदारों से उन्होंने दर्शकों का दिल भी जीता। सबसे पहले बात करना चाहेंगे बादल फ़िल्म की Bobby देओल के करियर की शुरुआत अपने भाई और पिता की तरह रोमांटिक हीरो के तौर पर हुई थी, लेकिन फिर बादल में वो खलनायक की भूमिका निभाते नज़र आए थे। इसमें उन्होंने आतंकवादी का किरदार निभाया था और इस किरदार की खूब सराहना भी हुई थी। इस फ़िल्म के गाने भी आज लोगों के जुबां पर रटे रहते हैं। इसके साथ ही बिच्छू फ़िल्म की बात करें तो इस फ़िल्म में भी Bobby देओल का ग्रे शेड वाला किरदार था। Bobby देओल ने इसमें नेगेटिव किरदार निभाया था, जो गलत लोगों की ओर से बार बार हो रहे अत्याचारों से परेशान होकर गलत राह पकड़ लेता है। हालाँकि फैंस को उनका ये रोल पसंद आया था और भी बिच्छू फ़िल्म में उनके किरदार की आज भी तारीफें होती हैं। इसी के साथ ही शाकालाका का बूम बूम फ़िल्म की बात करें तो इस फ़िल्म में Bobby देओल का नेगेटिव किरदार था। फ़िल्म में उनके साथ Kangana Ranaut screen space share करती हुई नज़र आई थीं। नेगेटिव किरदारों की लिस्ट में ये फ़िल्म भी शामिल है, लेकिन सबसे ज़्यादा उनकी वाहवाही आश्रम वेब सीरीज़ से हुई। फ़िल्मों से हटकर जो उन्होंने वेब सीरीज़ में अपना कदम रखा तो उनके लिए मील का पत्थर साबित हुआ। ओटीटी पर भी नेगेटिव किरदारों से खूब तालियाँ बटोर चुके हैं और आश्रम वेब सीरीज़ में उनके बाबा निराला वाले किरदार की खूब तारीफें हुई थीं।
इस वेब सीरीज को करने के बाद बॉबी देओल ओटीटी के किंग भी बन गए थे, बल्कि दूसरी पारी में भी उनके करियर के लिए काफी शानदार साबित हुए। इसके तीनों सीजन सुपरहिट रहे और चौथे सीजन का इस समय खूब बेसब्री से इंतजार किया जाना। इसी के साथ ही लव हॉस्टल की बात करें तो ये फिल्म दो हज़ार बाईस में रिलीज हुई थी और इसमें वो खूंखार विलेन बने नजर आए थे और इस फिल्म में उनके निगेटिव किरदार की खूब सराहना हुई थी। इसके साथ ही अगर एनिमल फिल्म की बात करें तो संदीप रेड्डी वांगा के निर्देशन में बनी यह फिल्म दो हज़ार थी की सबसे ज्यादा कमाऊ फिल्मों में से एक मानी गई। ये वर्ल्ड वाइड तकरीबन 900 करोड़ रुपये का आंकड़ा पार कर चुकी है। तीन नौ घंटे की फिल्म थी, लेकिन इस फिल्म में बॉबी देओल के किरदार को सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 मिनट में ही दिखाकर समेट दिया गया। लेकिन उन्होंने अपने किरदार को पानी की तरह बड्डे डोहे पर्दे पर पेश किया। इसका नतीजा ये हुआ कि ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई। साथ ही उनके किरदार की भी खूब तारीफ है। कई लोगों का ये भी मानना था कि बॉबी देओल के किरदार की वजह से ही एनिमल फिल्म इतने बड़े पैमाने पर सुपर डुपर हिट हो पाई थी। ऐसे में आप भी समझ सकते हैं कि बॉबी देओल सिर्फ पॉजिटिव ही नहीं बल्कि ग्रे शेड वाले किरदार में भी खूब वाहवाही लूट चुके हैं और आने वाले समय में कंगुआ जैसी भड्डी फिल्में बतौर खलनायक नजर आ सकते हैं। वैसे आपको इनमें से कौन सी फिल्म ज्यादा पसंद आई, हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी और भी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें।